नमस्कार दोस्तों आपका फिर से स्वारते अपने यूटूब चानल में तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं आज कल महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन एक आम समस्या है हार्मोनल असंतुलन गहरेली उप्चार से भी ठीक हो सकता है पिरियज शुरू होने के बाद लड़किया और महिलाओं को किसी भी उम्र में हार्मोनल असंतुलन की समस्या का सामना करना पड़ सकता है लेकिन महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन के लक्षन और कारण के आदार पर हार्मोनल असंतुलन का इलाज किया जाता है वास्तों में हार्मोन की हमारे शरीर में एक मुख्य भूमिका होती है हार्मोन के कारण ही शरीर में कई क्रियाये आगे बढ़ती है महिलाओं में प्रजनन के लिए भी हार्मोन का बैलन्स होना बहद ही ज़रूर है लेकिन कई महिलाओं में अधिक तनाओ, चिंता, असंतुलित अहार सहित अन्य कई कारणों से हर्मनल में असंतुलन हो जाता है हर्मनल असंतुलन के कारण शरीर के कई सिस्टम प्रभाईद होते हैं और स्थिती गंबीर भी हो जा सकती है इस वीडियो में हम आपको महिलाओं में हर्मनल असंतुलन के उपचार बताने जा रहे हैं तो चलो पहले जानते हैं हर्मनल असंतुलन किसे कहते हैं हर्मोन शडिय के केमिकल मैशेंगेर होते हैं जो मेताबॉलिजम और प्रजनन जैसी कई प्रमुक प्रक्रियाओं को नियन त्रिट करने के लिए जिम्हेदार होते हैं हर्मोन अंता श्राविक गंतिया द्वारा बनते हैं जिनमें थायराइक, एटरिणल और सेक्स हर्मोन मुख्ष हैं जो साथ मिलकर कार्य करते हैं जब एग अंतिया बहुत जादा या बहुत कम हार्मोन बनाती है तो इसके कारण शेरिर में हार्मोनल असंतुलन की समस्या हो जाती है महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन के उप्चार जानने से पहले महिलाओं में हार्मोन असंतुलन के कारण को जान लेते हैं महिलाओं में हार्मोन असंतुलन के कारण बहुत से हैं इन कारणों में खरब लाइपस्टाइल और खान पान एक हार्मोनल असंतुलन का मुख्य कारण है इन कारणों से महिलाओं में होती है हार्मोनल असंतुलन की समस्या बोजन में पोशक ततों की कमी से महिलाओं में हर्मणल असंतtsåoolin हो जाता है विटैमिन भी और विटैमिन सी की कमी के कारण हर्मणल असंतviolin की समस्या होती है Diabetes, Hypothyroidism, Hyperthyroidism और हर्मोन थेरपी के कारण महिलाओं में हर्मोन गडवर्बर हो जाते हैं मेने पौज एवं Pregnancy के कारण भी महिलाओं में होता है हार्मनल असंतुलन कैंसर के इलाज, चोट लगने, अधिक तनाव लेने, नीद न आने और ट्यूमर के कारण असंतुलन की समस्या होती है कुछ विशेश दवावों का सेवन करने, गर्ब निरोधक लेने, PCOS के कारण हर्मोनल असंतुलन होता है हर महिला में अलग-अलग कारणों से हर्मोनल असंतुलन की समस्या होती है इस समस्या कोई भी लक्षन नजर आए, तो शारिक परेक्षन कराना चाहिए अन्यता हर्मोनल असंतुलन के कारण बहुछ से में गंबीर समस्या होती है अब हम महिलाओं में हर्मोनल असंतुलन के लक्षन के बारे में जानेंगे उसके बाद महिलाओं में हर्मोनल असंतुलन के उपचार को जानेंगे महिलाओं में हर्मोनल असंतुलन के लक्षन ठकान हर्मोनल असंतुलन के कारण बिना अधिक परिश्रम किये थकान का अनुबव होता है और पूरे दिन बिना विशेश कारण के शरीर में थकान बनी रगती है वजन बढ़ना मोटापा और वजन के जिसे बढ़ना हर्मोनल असंतुलन का लक्षन है ड्राइ स्कीन हार्मोन बैलन्स न होने पर स्कीन ड्राइव हो जाती है और चेहरे से मृत त्वचा निजगती है तनाव और डिप्रेशन महिलाओं में अधिक तनाव और डिप्रेशन भी हार्मोनल असंतुलन का एक लक्षन है बाल पतले होना महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन के संकेत बाल तूटना और अचानर बाल पतला होना, ये भी एक लक्षन है कब्ज और डाइरिया कुछ महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन होने पर कब्ज और डाइरिया जैसे के लक्षन दिखाई देते बांशपन बांचपन भी हर्मोनल असंतुलन का मुख्य लक्षन है सेक्स की इच्छा गतना जादा तर महिलाओं में सेक्स करने की इच्छा कम होना हर्मोनल असंतुलन का ही एक लक्षन है अब हम जानते हैं हर्मोनल असंतुलन के प्रकार महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन की कई प्रकार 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 होते हैं और हर महिला में अलग-अलग प्रकार का हार्मोनल असंतुलन हो सकते हैं जो अंतस्रावी ग्रंतियों के कमजोग होने के कारण हो सकता है आईए जानते हैं हार्मोनल असंतुलन के प्रकार प्रोजेस्टेरोन की कमी से हार्मनल असंतुलन, एस्ट्रोजन की कमी से हार्मनल असंतुलन, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रोजन हार्मनल असंतुलन, एक्स्ट्रा एंड्रोजन हार्मनल असंतुलन, हाइपोथायरेज्जम अब तक हमने जाना हार्मनल असंतुलन क्या है और महिलाओं में हार्मनल असंतुलन के कारण उसके लक्षन और उसके प्रकार के बारे में जाना अब हम अगले वीडियो में जानेगे महिलाओं में हार्मोनल असंतुलन के आयुगवेदिक उप्चार के बारे में तो जदो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक खैल रखिये और याद रखिये आयुगवेद ही जीवन है जीवन ही आयुगवेद है दन्यवाद